गोंदिया जिले के अंतरगत आने वाले इंडिया डोह का पानी क्षेत्र के तमाम खेती कर रहे किसानों के लिए संजीवनी का काम कर रहे है जिससे किसानों में खुशी के लहर दोड पड़ी है इटिया डोह डाम गोंदिया जिले के गाडवी नदी पर बनाया गया है सन 1970 से इसे बनाया गया है 30 मीटर उचाई वाला यह इटिया डोह नागरीकों के लिए आकरशन का केंद्र बना हुआ है गोंदिया जिले के अरजुनी मोरगाव तैसल में यह जलाशे है इस इटिया डोह जलाशे में फिशिंग सेंटर है इटिया डोह की जानकारी देने के लिए नापुर से NBCN की टीम इस जलाशे पहुची और नया में सवार होकर इटिया डोह की जानकारी दी इस ETI डोह जलाशे के बाजों में कुद्रत का नजारा देखते ही बनता है सुन्दरवादियों में यह जलाशे चार चान लगाते हुए दिखाई दिये उची पहाडी और उस पर कुद्रती हरियाली, विशाल पेड, सब का ध्यान अपनी और आकशित कर रहे है इसी ETI डोह जलाशे में फिशिंग सेंटर भी है यहाँ की चोटी बड़ी मचलियों के लिए कुछ खास फुड मचलियों को दिया चाता है यहाँ पर औरस चोरस धाचे में मचली के सबवर्धन हेतु और उनके रखरकाव में काम किया चाता है दरसो नमस्कार इस समय में इन विशिंग के टीम एक ऐसे डैम के पास खड़ी है उस डैम की खासियती है लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दू कि महाराश्ट्र महाराश्ट्र ये सुजलां सुपलां इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस महाराश्ट्र में कई ऐसे धरोर है जो आज भी जिन्दा है और लोगों के मन में एक काप्यची बात है ताकि महाराश्ट्र का पर्चम आज भी लेरा रहा है चाहे खेत खलियान हो नदी हो परबत हो जंगल हो या और कुछ ऐसे नेचर से जुड़ी जो बाते है उसे महारश्ट खिल-खिलासा नजर आता है इसी श्रिंकला में गोंदिया जिले के अंतरगत आने वाले ये वही इटिया डो का डैम है जो 35 किलो मेटर के दुरी तक पहला हुआ है और इस इटिया डो की डैम के एक खास बात ये है कि गोंदिया जिले के अंतरगत आने वाले आर्मोरी तवसिल के तमाम तमाम उन शेतर में जहां किसान खेती करते है उन किसानों को इसी ड्याम का पानी मिलता है और किसान काफी खुश नजर आ रहे है एटियाडोम से कैमेरा परसन सुभाज बुठले के साथ संजय इमीरे इंबी सिन्निस नागपूर दर्शको इस समय में हम एक ऐसे ना में सवार हुए है और यह इटियाडोम का जो डैंप है अब हम यहां पर फीश का बहुत बड़ा जो कारोबार होता है फिश कैसे जमा की जाती है और कितना यह जो बिजने से कितना फलफुल रहा है इसके बारे में जान करेंगे अब हम उस खड़े थे उस छोर से इस छोर के और आए हुए थोड़े प्लान करके सुभाशा बताइए आप देख सकते कि यह जो मिलेज और जो डिब्बे दिखाई दे रहे हैं यह उन लोगों में पुरी तरह से यहीं पर फिश जमा होती है और यहां पर पुरी तरह से एक अलग प्ल करने वाले फिश को उठा के यहीं बक्से में डालते है और इस प्रकार से यह जो पूरा दिखाई दे रहा है यहां पर फिश जमा होती है और यह जो दूसरा पॉइंट है आप देख सकते कि यह एक ऐसा सेंटर है जब भी कोई यहां से ऐसे नईया में जब बैगता है यह द कि थोड़ा सा है सुवाज हम बताइए थोड़ा यह दिखिए पानी रे पानी तेरा रंग कैसा जिसमें मिलाओ ठीक उसी के जैसा इटिया डो से कैमेरा परसन सुवाज बुठले के साथ संजय मेरे इन भी सेन नीज नाकपूर